Hello everyone, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो में हम करेंगे Election Commission. जैसा कि हम सभी जानते हैं, इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जिसमें स्टेट और सेंट्रल लेवल के इलेक्शंस होते ही रहते हैं। अब इन्हीं इलेक्शंस की वैल्यूज को देखते हुए जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन बनाया जिसको नाम दिया गया Election Commission. अब Election Commission को बनाया उन्होंने और एक अखिल भारतीय संघ यानी कि ऑल इंडिया बॉडी हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि इसको इसलिए बनाया गया था कि जितने भी इलेक्शंस होते हैं, parliament election, state legislature election, president election and vice president election, वो सभी कौन करवाता है? Election Commission करवाता है। इसीलिए इसको ऑल इंडिया बॉडी कहा गया। अब हम इसके फॉर्मेशन के कुछ पॉइंट देख लेते हैं कि जब इसकी फॉर्मेशन की गई और इसके मेंबर्स कितने हैं उनके बारे में कुछ थोड़ा सा देख लेते हैं। तो फर्स्टली हम इसकी बात करते हैं फॉर्मेशन की। फॉर्मेशन को अगर हम देखें तो इसकी जो स्थापना की गई थी वो की गई थी ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 को। अब यहाँ पे एक बात आती है कि जो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी था इसको इंडिया में नेशनल वोटर्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाने लगा। उसके पीछे भी कारण था कि Election Commission और जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे वो क्या चाहते थे कि जो लोगों में डेमोक्रेसी के प्रति विश्वास पैदा हो, उनमें जो इलेक्शंस के प्रति जो जागरूकता है, इसलिए उन्होंने क्या किया कि जो Election Commission के जो फॉर्मेशन डे था उसी को क्या कर दिया, नेशनल वोटर्स डे के रूप में सेलिब्रेट करना स्टार्ट कर दिया। अगर हम इसकी बात करें मेंबर्स की, तो हम इसके जो प्रेजेंट टाइम में अगर मेंबर्स की बात करें तो वो थ्री मेंबर्स हैं इन प्रेजेंट टाइम में, जिसमें एक Chief Election Commissioner होते हैं और टू अदर Election Commissioners होते हैं। लेकिन अगर हम इसकी फॉर्मेशन के टाइम की बात करें, यानी कि 1950 में जब इसको स्थापित किया गया तो उस टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो इसमें एक सिंगल मेंबर बॉडी था ये, क्योंकि इसमें जो Chief Election Commissioner ही होते थे, अदर Election Commissioners इसमें नहीं होते थे। तो फर्स्ट जो Chief Election Commissioner थे इंडिया के वो कौन थे? सुकुमार सेन, जिन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 1950 को अपना कार्यभार संभाला। अब अगर हम प्रेजेंट टाइम पीरियड की बात करें कि प्रेजेंट में जो Chief Election Commissioner है इंडिया के वो कौन है, अगर बात करें कि उसके कौन से हैं तो नंबर के अगर हम बात करें तो वो है ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पे। तो ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पे आते हैं इंडिया के प्रेजेंट टाइम के जो Chief Election Commissioner हैं वो, और वो कौन है? राजीव कुमार। तो ये हमने बात की इसकी फॉर्मेशन की और मेंबर्स की। अगर हम हेडक्वार्टर्स की बात करें तो इंडिया में जो Election Commission का हेडक्वार्टर्स है वो निर्वाचन सदन के नाम से है, जो कि अशोका रोड न्यू दिल्ली पर सिचुएटेड है। Constitution का आर्टिकल 324, जिसको हम बता सकते हैं कैसे कि आर्टिकल 324 है वो Election Commission से रिलेटेड है, जो Constitution का पार्ट है। बट यहाँ पे ना हमें एक पॉइंट समझना है कि जो हम, हम बात करें कि ऑल इंडिया में जितने भी इलेक्शंस होते हैं ना वो Election Commission करवाता है। बट यहाँ पे एक पॉइंट नोट क्या करना है वो ये है कि जो स्टेट लेवल के जो पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज के जो इलेक्शंस होते हैं ना उनसे Election Commission का कोई संबंध नहीं होता, यानी कि वो Election Commission से रिलेटेड नहीं होता। 1992 में टू अमेंडमेंट्स आए सेवेंटी Third amendment and seventy fourth amendment जो दोनों को लागू किया गया और पार्ट बनाया गया Constitution का। अब यहाँ पे बात आती है कि ये दोनों जो क्या थे, जो स्टेट लेवल के जो इलेक्शंस होते हैं जो पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज के लिए, उनके लिए लागू किए गए थे, जो 1992 में स्टार्ट किया गया था। अब जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था उसमें पार्ट बनाया गया नाइन्थ पार्ट, और सेवेंटी फोर्थ जो अमेंडमेंट था उसमें पार्ट बनाया गया नाइन्थ ए। अब जो नाइन जो पार्ट था इसका वो रिलेटेड था पंचायत से, और नाइन्थ ए पार्ट जो था वो था म्यूनिसिपैलिटीज से। जो भी इलेक्शंस पंचायत के जो election होंगे वो नाइन्थ पार्ट में आएंगे और म्यूनिसिपैलिटीज के जो इलेक्शंस होंगे वो नाइन्थ ए पार्ट में आएंगे, जो कि अमेंडमेंट टू अमेंडमेंट्स जो 1992 में जो Constitution में जोड़े गए seventy third amendment and seventy fourth amendment. अब बात यह आती है कि 1992 में तो ये जोड़े गए, लेकिन जो स्टार्ट किया इन्होंने जो काम करना है, या अगर हम कहें कि इनको लागू कब से किया गया, तो जो नाइन्थ पार्ट था पंचायत के election से रिलेटेड उसको किया गया ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 1993 से, और ऐसे ही म्यूनिसिपैलिटीज के जो election से रिलेटेड था उसको किया गया फर्स्ट जून 1993 से। तो ये हमने बात की Election Commission की, कि और अगर हम इसमें आगे बात कर रहे हैं कि इसके Composition की, कि इसकी संरचना कैसे हुई, तो उसके हम कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। जब भी हम Election Commission की Composition की बात कर रहे हैं, यानी कि संरचना की बात कर रहे हैं, तो हम इसमें सबसे फर्स्ट जो पॉइंट आता है इसके अपॉइंटमेंट का, कि जो इसके जो मेंबर्स होते हैं उनको अपॉइंट कौन करता है। तो हम इसमें फर्स्ट पॉइंट देखते हैं अपॉइंटमेंट का, कि अपॉइंटमेंट की जब भी हम बात करें तो अपॉइंट कौन करता है कि जो भी इसके मेंबर्स होते हैं, chief election commissioner and two other election commissioners जो होते हैं उनके अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करते हैं। कई बार क्या होता है कि जब वर्कलोड ज़्यादा हो जाता है तो उनके प्रेशर को कम करने के लिए रीजनल यानी कि जो प्रादेशिक जब इलेक्शंस होते हैं ना, तो उस टाइम पीरियड पे भी कुछ जैसे काम ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उस टाइम पीरियड पे एक रीजनल Election Commissioner की नियुक्ति की जाती है, तो वो भी प्रेसिडेंट ही करता है। और उस टाइम पे जो Chief Election Commissioner होता है वो एक इन, जो Election Commission के चेयरमैन की तरह काम करता है। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट और भी ज़्यादा जो जरूरी है समझना वो क्या है कि इसके जो मेंबर्स हैं ना उनमें डिफरेंसेस आते रहे हैं, कि टाइम पीरियड पे उनमें चेंजेस आते रहे हैं। कभी जो जैसे स्टार्टिंग की अगर हम बात करें 1950 की, तो 1950 में जब इसके फॉर्मेशन के टाइम पर इसकी जो बॉडी थी वो सिंगल मेंबर बॉडी थी, यानी कि हम उसमें क्या बता सकते हैं कि Chief Election Commissioner के सिंगल होते थे, एक ही Election Commissioner थे। जब इसकी स्थापना की गई तो उस टाइम पीरियड पे सिंगल Chief Election Commissioner ही थे, तो सिंगल मेंबर बॉडी हम इसको कह सकते हैं। लेकिन उसके बाद 1989 में इसको क्या मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। मल्टी मेंबर बॉडी का क्यों बनाया गया? मल्टी मेंबर बॉडी का पहले हम मतलब समझ लेते हैं कि क्या होता है। मल्टी मेंबर बॉडी में एक Chief Election Commissioner होते हैं और टू अदर Election Commissioners होते हैं, तो इसलिए जब तीन इनके सदस्यों की संख्या हो जाती है तो उसको मल्टी मेंबर बॉडी कहा जाता है। तो 1989 में इसकी जो बॉडी की थी वो मल्टी मेंबर हो गई थी, तो उसका भी कारण था कि जब एज थी वोटिंग एज जो फर्स्ट जो अमेंडमेंट जो Constitution में जोड़ा गया, जिसमें क्या था कि जो वोटिंग की जो एज थी ना वो ट्वेंटी फर्स्ट ईयर से जो डिक्रीज करके कितनी कर दी गई थी, एटीन ईयर्स। कि जब वोटिंग की जो एज थी वो क्या कर दी गई, इक्कीस साल से घटाकर अठारह साल कर दी गई। तो उस टाइम पीरियड पर जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने क्या मतलब डिसीजन लिया कि जो Election Commissioner है ना उनका जो वर्कलोड ज़्यादा हो रहा है उन पे, तो उसके कार्यभार को कम करने के लिए उन्होंने अदर Election Commissioner की जो नियुक्ति की। तो 1989 में फर्स्ट टाइम पे मल्टी मेंबर बॉडी बन गया ये। लेकिन उसी के टाइम पीरियड के बाद अगर हम बात करते कि एक साल बाद ही 1990 में ये फिर से अपनी जो प्रीवियस पोजीशन में आ गया, यानी कि जो अर्लियर जो पोजीशन थी ना chief election commissioner single member body, वही 1990 में बन गया। तो यहाँ पे हम इसको सीईसी से समझ सकते हैं कि यहाँ पे भी ये सिंगल मेंबर बॉडी बन गया। लेकिन उसके बाद 1993 में इसको फिर से मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया और 1993 से टिल प्रेजेंट यानी कि आज तक इसमें मल्टी मेंबर बॉडी ही है इसकी, जिसमें एक Chief Election Commissioner है और टू अदर Election Commissioners. तो ये बात की हमने इसके अपॉइंटमेंट की। सेकंड पॉइंट हम यहाँ पे इनके देख लेते हैं टेन्योर का, कि इनका जो कार्यकाल होता है मेंबर्स का वो कितना होता है। यहाँ पे हम टू ही पॉइंट पे फोकस कर सकते हैं, वो क्या है कि six years and sixty five years. कि टू पॉइंट यहाँ पे क्या है कि या तो उनकी एज 65 इयर्स पहले हो जाए या फिर उनको कार्य करते हुए छः साल हो जाए। तो जो भी काम पहले होगा, या तो उनके कार्यकाल को सिक्स इयर्स हो जाए या उनकी एज 65 इयर्स हो जाए, तो वो अपने पद से रिटायरमेंट दे सकते हैं। इससे पहले भी जो Election Commissioners होते हैं वो अपना त्यागपत्र दे सकते हैं या उनको उनके पद से हटाया जा सकता है। तो ये हो गई इनकी टेन्योर की बात। थर्ड पॉइंट अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो वो आता है कि पावर्स का, कि जो भी Election Commissioners हैं और अदर Election Commissioners हैं उनको क्या-क्या पावर मिली हुई है। अगर हम पावर की बात करते हैं तो वो Chief Election Commissioner और अदर Election Commissioner को सेम पावर दी गई है, उनमें कोई भी डिफरेंसेस नहीं है। अगर Salary और जो अलाउंसेस की बात करें तो वहाँ पे भी ये दो, जो दोनों की यानी कि election, Chief Election Commissioner की और अदर Election Commissioner की भी सेम ही है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और आता है कि अब इनकी Salary कितनी है, तो जो Chief Election Commissioner है इंडिया के उसकी Salary सुप्रीम कोर्ट के जज के सिमिलियर है। अब सुप्रीम कोर्ट के जज की Salary कितनी है तो वो हम देख लेते हैं कि जो 2018 में डिसाइड की गई वो कितनी की गई, 2.50 लाख पर मंथ। तो 2.50 लाख पर मंथ जो Salary थी वो सुप्रीम कोर्ट के जज की डिसाइड की गई। और Chief Election Commissioner हैं और अदर Election Commissioners हैं उनकी भी जो Salary है वो सुप्रीम कोर्ट के जज के सिमिलियर ही है, यानी कितनी Salary उनको भी दी जाती है। यहाँ पे हम फोर्थ पॉइंट और देख लेते हैं कि डिफरेंसेस का, कि कई बार क्या होता है कि इनमें डिफरेंसेस आ जाते हैं कि किसी भी बात को लेके या किसी भी कानून को लेके उनमें मतभेद पैदा हो जाए तो उस टाइम पीरियड पे क्या होगा। तो उस टाइम पीरियड पे हम देखते हैं कि जब भी डिफरेंसेस आते हैं तो उस टाइम पे जो डिफरेंसेस को दूर करने के लिए मेजोरिटी को प्रेफरेंस दी जाती है। तो जो Chief Election Commissioner के पद कोई अहमियत नहीं रखता यहाँ पे, जब भी डिफरेंसेस आते हैं, कोई भी डिस्प्यूटेज हो जाते हैं, तो वो क्या करते हैं कि जो मेजोरिटी बेस पे ही अपना निर्णय देते हैं। तो ये हमने बात की इनके Composition की कि कैसे वर्क करते हैं। Election Commission के Composition के बाद हम बात करें इसके Functions की, क्योंकि ये एक ऑल इंडिया बॉडी है, स्टेट और सेंट्रल लेवल के इलेक्शंस करवाते हैं, तो इसलिए इनके जो कार्यभार है या जो काम है इनका वो भी ज़्यादा होता है। तो इसके Functions हम देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट Functions है। जैसे सबसे पहले इसमें आता है डिलिमिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंसीज, कि जितने भी निर्वाचन क्षेत्र जो है उनका सीमांकन करना, उनकी बाउंड्रीज को डिसाइड करना, तो वो कार्य भी कौन करता है, Election Commission करता है। जब प्रथम आम चुनाव हुए तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के तहत राष्ट्रपति के आदेशानुसार क्या किया गया कि जितने भी चुनाव क्षेत्र थे उनका सीमांकन किया गया, बट वो कुछ उससे सेटिस्फैक्शन नहीं मिली, मतलब सेटिस्फाइड नहीं हो पाए। उस टाइम पीरियड पर 1952 में एक अधिनियम आया जिसको क्या नाम दिया गया, बाउंड्री कमीशन भी हम उसको कह सकते हैं या डिलिमिटेशन कमीशन भी, जो Constitution ने दिया। अब वो क्या था कि 1952 में, अब पार्लियामेंट में उसके बाद भी जो कमीशंस होते रहे, जैसे 1952 के बाद यहाँ पे आया 1962 में, after that 1992 and after that 2002। अब ये क्या थे कि इनमें क्या था कि जो जितने भी निर्वाचन क्षेत्र थे ना उनका सीमांकन करने का कार्य दिया गया। अब ये किस पर करते थे, जो इनकी डिपेंडेंसी होती थी वो जो 10 इयर्स में जितनी भी जनगणना होती थी, यानी कि जो 10 इयर्स के जो रिसेंट के जो सेंसस होते थे ना उनके बेस पर ये निर्वाचन क्षेत्रों का सीमांकन करते थे। इसीलिए इनको बाउंड्री कमीशन या डिलिमिटेशन कमीशन भी कहा गया कि ये जो भी जो गैरीमैंडरिंग की भी जो समस्या थी ना उसको भी कम करते थे। तो parisiman aayog भी हम इसको कह सकते हैं कि जिसकी स्थापना 1952 में करी गई। जितनी भी Political parties हैं अब उनको कि उनको मान्यता देने का काम भी कौन करता है, Election Commission ही करता है। अब उसके पीछे भी एक प्रोसेस होती है। ये मान लो कोई भी एक पॉलिटिकल पार्टी है, अब हम उसको एक स्टेट लेवल की पार्टी कब मानेंगे और उसको नेशनल लेवल की पार्टी कब मानेंगे, उसके पीछे भी जो कुछ प्रोसेस होती है कि उसको स्टेट लेवल की पार्टी कब मानेंगे। कोई भी जो पॉलिटिकल पार्टी है वो जिस स्टेट से election लड़ रही है, अब उस इलेक्शंस के वैलिड वोट्स का अगर उसको 4% मिलता है, चाहे वहां पे पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हो या विधानसभा के जो इलेक्शंस होंगे, उनमें अगर उसको उसी राज्य से 4% वैलिड वोट्स जब मिल जाते हैं तो उसको एक स्टेट लेवल की पार्टी मान लिया जाता है। लेकिन उसको नेशनल लेवल की पार्टी बनने के लिए उसको या तो 4 राज्यों से चुनाव लड़ने होंगे, यानी कि उनकी मान्यता मिलनी जरूरी है, या फिर उसको 4 से अधिक राज्य जब उसको भी वो दे देते हैं तो वो एक नेशनल लेवल की पार्टी बन जाती है। तो ये उनको जो पॉलिटिकल जो पार्टीज होती हैं उनको मान्यता देने का काम भी कौन करता है, Election Commission करता है। एक इसमें आता है टू प्रिपेयर इलेक्ट्रल रोल्स, कि जो भी इलेक्ट्रल रोल्स होते हैं, मतदाता सूचियां तैयार जो की जाती हैं, वो भी काम कौन करता है, Election Commission ही करता है। नेक्स्ट इसमें आता है टू रजिस्टर ऑल एलिजिबल जो वेटर, जो सॉरी वोटर्स होते हैं।
एलिजिबल वोटर्स जो होते हैं ना, उनका भी जो रजिस्टर करना और उनको इलेक्ट्रल रोल्स देना, यानी कि एक मतदाता सूची में उनका नाम देना, उनकी एक लिस्ट बनाना, ये काम भी कौन करता है? Election Commission ही करता है। एक इसमें आता है to allot reserve election symbols, कि जो भी Political parties को एक सिंबल्स दिए जाते हैं, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उनको अलग अलग सिंबल्स दिए जाते हैं कि जो इलेक्शंस में काम आते हैं, किसी भी पार्टी का कौन सा जो सिंबल होता है, तो वो सिंबल जो प्रोवाइड करवाते हैं ना, वो भी Election Commission ही करवाता है। नेक्स्ट Election Commission के फंक्शन में आता है to advise the president and the governor, कि जो Election Commissioner है वो प्रेसिडेंट और गवर्नर को एडवाइस दे सकता है। वो किस बेस पे देता है कि जो प्रेसिडेंट को जो एडवाइस दी जाती है ना, उसका वर्णन हमें आर्टिकल 103 में मिलता है, जिसमें क्या बताया गया है कि जो भी पार्लियामेंट के जितने भी मेंबर्स हैं उनके डिस्क्वालिफिकेशंस के बारे में वो प्रेसिडेंट को सलाह दे सकता है। ऐसे ही गवर्नर का आता है कि स्टेट लेजिस्लेचर के जितने भी जो मेंबर्स हैं उनकी डिस्क्वालिफिकेशंस के बारे में Election Commissioner गवर्नर को, जो कि आर्टिकल 192 में बताया गया है, उसके तहत वो उसको एडवाइस दे सकता है गवर्नर को। तो ये भी कार्य क्या करता है Election Commission के, जो इलेक्शन जो Chief Election Commissioner होता है वो करता है। नेक्स्ट इसमें आता है to prepare code of conduct, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हम इसको क्यों कह रहे हैं इस पॉइंट को, क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट की जितनी भी पार्टीज हैं उनमें आचार संहिता को बनाए रखना, कि कोई भी पार्टी चुनाव से पहले उनको रूल रेगुलेशंस बता दिए जाते हैं और चुनाव के बाद तक, जब चुनाव होने के बाद में घोषणा की जाती है कि अब जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसको बंद किया जा रहा है। तो इस टाइप में जो भी रूल्स और जो लॉज बनाए जाते हैं ताकि जो अगर हम देखें ना कि गैरीमैंडरिंग की समस्या ना आए उनसे और किसी के साथ भी भेदभाव ना हो, अब कोई भी पार्टीज जो अपना मिसबिहेव ना करे, रिस्पॉन्सिबिलिटीज ना दिखाए, कोई भी वॉयलेंस ना हो, इसके लिए कोड ऑफ कंडक्ट जो प्रिपेयर करता है या कि जो दिया जाता है वो भी Election Commission देता है। नेक्स्ट इसमें आता है टू अपॉइंट ऑफिसर्स। अब ऑफिसर्स को अपॉइंटमेंट कब दी जाती है कि जब भी कोई इलेक्शंस होते हैं, अब उस वहां पे क्या होता है कि कोई भी डिस्प्यूट्स हो सकते हैं, कोई भी वायलेंस हो सकता है, किसी भी प्रकार के जो पोलिंग बूथ की कैप्चरिंग हो सकती है, इस टाइप की अगर घटनाओं को रोकना है ना तो उसके लिए ऑफिसर्स को अपॉइंट किया जाता है। वो अपॉइंटमेंट का काम भी Election Commission करता है। टू कैंसिल पॉल्स, कि जो भी इलेक्शंस जो होते हैं यानी कि पॉल्स जो होते हैं उनको भी वो कैंसिल कर सकता है, इतनी पावर भी Election Commission के पास होती है। उसको लगे कि बूथ कैप्चरिंग कर लिया गया है या फिर किसी तरह की वॉयलेंस हो गई है, किसी के साथ भेदभाव हुआ है, तो अगर किसी पार्टी ने कोई भी मिसबिहेव किया है या एक गलत तरीके से उन्होंने अगर चुनाव जीता है या जीतने के कगार पर हैं, तो उस टाइम पीरियड पे भी वो पॉल्स को जो कैंसिल कर सकते हैं, इसकी पावर भी Election Commission के पास होती है। नेक्स्ट इसमें to prepare roster for publicity of political parties, कि जितनी भी Political parties हैं उनकी पब्लिसिटी के लिए रेडियो और टेलीविजन पर जो मतलब प्रचार किया जाता है, ये भी उसके Functions में आते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे इसके Functions के, और इसकी जो हमने पहले बात की थी Composition की, कि कैसे इसकी स्थापना होती है, कैसे वर्क करता है और क्या-क्या इसके कार्य हैं, इसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने Election Commission का पोर्शन कंप्लीट कर लिया है। अगर आप हैंड रिटन नोट्स चाहते हैं तो मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अगर अच्छी लगी तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you all of you.